हाई मैं हूँ तुशाबा और आप देखरें फंडू कंटेंट जैसे की हम सब चानते हैं शारू खान के जनम दिन के दिन उनकी आने वाली मूवी जीरो का ट्रेलर लॉंच हुआ जीरो मूवी में शारू खान के साथ होगी अनुशका शर्मा और कट्रीना कैव और जीरो पिच्चर डायरिक की है आनन्द एल राय ने जीरो पिच्चर का ट्रेलर देखके सबी ने उसे काफी प्रशन सा दी पर हम आपको ऐसे पाच कारण बताएंगे जिसकी वज़ा से आपको जीरो फिल्म जरूर देखनी जानी चाहिए जीरो फिल्म की स्टोरी लाइन पाकी बॉलिवुड मुवी से बहुत ही ज्यादा अलग है शारुक खान ने बहुत ही सहास वाला काम किया है ऐसा रोल चुनकर जीरो पिच्चर का सिर्फ ट्रेलर देखके ही हम एक सफर पे चले गए थे तो सोचिए जब आप जीरो पिच्चर देखेंगे तब आप तो एक पूरे अलग ही सफर पे चले जाएंगे जीरो फिल्म के डायलोग्स बहुत ही ज्यादा ध्यान आकरशित करने वाले है अगर आप उसको एक बार सुनेंगे तो आप जल्दी उसे भूल नहीं पाएंगे हमें सिर्फ ट्रेलर देखके ही इतने बड़िया डायलोग्स मिल गए तो आप सोचिए अगर आप जीरो पिच्चर देखेंगे तो और कितने बड़िया डायलोग्स मिलेंगे कारण नंबर 3 जीरो पिच्छण शारुखान की बड़ी फिल्मों में से एक फिच्छर है और अब आप भी सोच सकते हैं अगर इसमें शारुखान में काम किया है तो ये फिल्म कितनी बढ़िया होगी बॉलिवुड के बाश्या ऐसे ही कोई भी फिल्म नहीं करते इसी वजा से जीरो फिल्म भी बहुत ही ज्यादा अच्छी हो सकती है कारण नमबर दो शारुखान के साथ जीरो पिच्चर में एक नहीं बलकि दो-दो हिरोईन है और दोनों ही हीरोईन कोई ऐसी वैसी नहीं है दोनों ही लीड अक्ट्रेस बॉलिवुड की सूपरस्टार्स है एक तो है अनुषका शर्मा जिनके अक्टीन काबिले तारीफ है और दूसरी है काटरीना कैफ और उनकी खूपसरिति के बारे में तारीफे कम पढ़ जाती है कारण नमबर एक सबसे बड़ा कारण है जो जीरो पिच्चर देखने के लिए वो है शारुखान इसमें बॉने का रोल कर रहे है इस पिच्चर में शारुखान की हाइट बहुती ज्यादा कम होती है बचपन से और वो किस तरह से इस दुनिया में अपनी जगा बनाते हैं यह हमें देखने मिलेगा यह बहुती अनोखी चीज है कि कोई सूपरस्टार ऐसा रोल अपने हाथ में ले इसके लिए शारुखान की बहुती ज्यादा प्रशंसा करनी होगी तो यह थे हमारे पाच कारण जिसकी वज़ा से आपको जीरो पिच्चर जरूर देखनी जानी चाहिए बॉलिवुड के ऐसी ही अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिए फंडू कांटेंट को अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेर कीजिए